हेलो, आप सभी बच्चों का हमारे YouTube channel Shiksha Bharti classes में वैष्णव सर की तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम गणित आओ करें और सीखें कक्षा छः से आठ के बच्चों के लिए वर्ष 2023-24 आओ करें और सीखें वर्कशीट क्रमांक उनसठ और साठ के सवालों को हल करना सीखेंगे। गतिविधि का नाम खेल मुद्रा से भागफल ज्ञात करना, उप अवधारणा भागफल ज्ञात करना, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। प्रश्न क्रमांक एक, तीन रुपए में पच्चीस पैसे के खाली स्थान सिक्के होते हैं। तो देखिए, एक रुपए में कितने पैसे होते हैं? सौ पैसे एक रुपए में होते हैं। तो चूंकि ये तीन रुपए है तो तीन रुपए में कितने पैसे हो जाएंगे? ये तीन सौ पैसे हो जाएंगे। अब इसके बाद चूंकि हमको ये बताना है कि तीन रुपए में पच्चीस पैसे के सिक्के कितने होते हैं, तो हम इसमें क्या करेंगे, पच्चीस का भाग दे देंगे। अब देखिए पच्चीस का भाग देते हैं, पच्चीस एक कम कितना प्राप्त होगा, पच्चीस। अब हम क्या करेंगे, तीस में से पच्चीस को घटाएंगे। तो देखिए दस में से पाँच को घटाएंगे तो हमको पाँच प्राप्त होगा। चूँकि ये एक हासिल दिया है तो ये दो में से दो को घटाएंगे तो शून्य। अब इसके बाद इस शून्य को यहाँ पर लिख लेंगे। अब ये कितना हो गया, पचास। अब पच्चीस का पहाड़ा हम दो बार पढ़ेंगे तो पच्चीस दूना पचास। अब पचास में से पचास घटाएंगे तो हमको शून्य शून्य प्राप्त होगा। और यहाँ पर भागफल कितना प्राप्त हो गया, बारह प्राप्त हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि तीन रुपए में पच्चीस पैसे के कितने सिक्के होते हैं, बारह सिक्के होते हैं। इसी प्रकार से हमको भाग कर करके सभी प्रश्नों को हल करना है और जो उपयुक्त उत्तर हो उसे खाली स्थान में भरना है। तो चलें प्रश्न क्रमांक दो को देख लेते हैं। छः रुपए में पचास पैसे के खाली स्थान सिक्के होते हैं। तो अब देखिए एक रुपए में सौ पैसा, तो छः रुपए में कितने पैसा हो जाएगा, छः सौ पैसा हो जाएगा। अब छः सौ पैसे में पचास पैसे के कितने सिक्के होंगे हम कैसे जानेंगे, हम इसमें पचास का भाग दे देंगे। तो पचास एकम पचास ये हो गया। शून्य में से शून्य घटाएंगे तो शून्य प्राप्त होगा। फिर छः में से पाँच को घटाएंगे तो एक हो जाएगा। अब इस शून्य को लिख लेंगे। अब देखिए पचास का पहाड़ा पढ़ेंगे तो सौ कितनी बार में आएगा, यदि पहाड़ा नहीं बने तो आप गुणा करके भी देख सकते हैं।
तो पचास का गुणा यदि हम दो में करेंगे तो हमको सौ प्राप्त होगा। अब देखिए, जब हम सौ में से सौ को घटाएंगे तो हमको शून्य शून्य प्राप्त होगा और भागफल हमको कितना प्राप्त हुआ, बारह प्राप्त हुआ। इसका मतलब छः रुपये में पचास पैसे के कितने सिक्के होंगे, बारह सिक्के होंगे। तो यहाँ पर हम बारह लिख लेंगे। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीन को देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, दो सौ पचास रुपये में दस रुपये के खाली स्थान नोट होते हैं। तो अब देखिए ये भी रुपए में है और ये भी रुपए में है, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, हम सीधे भाग दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए दो सौ पचास, अब दो सौ पचास रुपये में दस रुपये के कितने नोट होते हैं हम कैसे जानेंगे, हम इसमें दस का भाग दे देंगे। तो देखिए दस दूनी बीस, अब यहाँ पर हम इसको घटाएंगे, पाँच में से शून्य घटाएंगे तो पाँच प्राप्त होगा, दो में से दो को घटाएंगे तो शून्य प्राप्त होगा। फिर इस शून्य को यहाँ पर लिख लेंगे। अब फिर से दस का पहाड़ा पढ़ेंगे, पचास कितनी बार में प्राप्त होगा, पाँच बार में, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे पचास। अब देखिए पचास में से पचास को घटा देंगे तो हमको शून्य शून्य प्राप्त होगा और भागफल हमको कितना प्राप्त हो गया, पच्चीस प्राप्त हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि दो सौ पचास रुपये में दस रुपये के कितने नोट होंगे, पच्चीस नोट होंगे। तो इस प्रकार से खाली स्थान में पच्चीस लिख लेंगे। फिर इसके बाद आ जाते हैं प्रश्न क्रमांक चार में। यहाँ पर देखिए पाँच सौ रुपये में पचास रुपये के कितने नोट होते हैं। तो देखिए ये भी रुपए में दिया है और ये भी रुपए में दिया है। अब देखिए यहाँ पर हमको चेंज क्यों करना पड़ता था, क्योंकि ये रुपए में था और ये पैसे में था, इसलिए हमको रुपए को पैसे में चेंज करना पड़ता था। पर यहाँ पर ये भी रुपए में है और ये भी रुपए में है, तो हमको चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। अब हमको क्या करना पड़ेगा, पाँच सौ रुपये में पचास रुपये के कितने नोट होते हैं बताने के लिए हम पाँच सौ में पचास का भाग दे देंगे। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे पाँच सौ। अब देखिए हम इसमें क्या करेंगे, पचास का भाग देंगे, तो पचास एकम पचास ये आ गया। अब पचास में पचास घटाओगे आप तो आपको शून्य शून्य प्राप्त होगा। फिर आप इस शून्य को उतारोगे, पचास शून्यम शून्य, फिर इसके बाद आपको फिर से शून्य प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरह से भागफल हमको कितना प्राप्त हो गया, दस प्राप्त हो गया। इसका मतलब पाँच सौ रुपये में पचास रुपये के कितने नोट होंगे, दस नोट होंगे। तो यहाँ पर हम क्या लिख लेंगे, दस। तो इस तरह से आप लोगों को सभी खाली स्थानों को भर लेना है। फिर इसके बाद आ जाते हैं इसी भाग के अगले प्रश्न में। यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, जोड़ी मिलाइए। तो यहाँ पर क लिखा है और यहाँ पर ख लिखा है। हमको उपयुक्त जोड़ी को एक दूसरे से मिलाना है। तो अब देखिए इसको कैसे जोड़ी मिलाएं। यहाँ पर क्या लिखा है, बीस रुपए के छः नोट। अब बीस रुपए के छः नोट यदि हैं तो कितने रुपए हो जाएंगे, हम कैसे जानेंगे। तो देखिए बीस रुपए के यदि हमारे पास छः नोट हैं तो हम इसमें गुणा कर देंगे, छः शून्यम शून्य, छः दूनी बारह, तो ये कितना प्राप्त हो गया, एक सौ बीस। अब देखिए एक सौ बीस कहाँ पर है, यहाँ पर है, मतलब हम एक सौ बीस को इसके साथ ऐसे मिला देंगे। फिर इसी प्रकार दूसरे प्रश्न को भी हल करते हैं। इस तरफ से भी हम हल कर सकते हैं, लेकिन इधर से आसान है, इसलिए आप इधर से हल करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, पचास पैसे के दो सिक्के। तो अब पचास पैसे का ये एक सिक्का हो गया और पचास पैसे का ये एक सिक्का हो गया। तो पचास पचास पैसे के जब दो सिक्के हो गए तो इनको जोड़ने पर कितना प्राप्त होगा हमको, सौ पैसा। और सौ पैसा का मतलब क्या होता है, एक रुपए होता है। अब देखिए सौ पैसा किस जोड़े में है, यहाँ पर इस वाले जोड़े में है, तो हम इसको इसके साथ इस प्रकार से मिला देंगे। फिर इसके बाद आ जाते हैं अगले भाग में। अब देखिए यहाँ पर दो रुपए के पचास नोट, तो ये हो गया पचास नोट है हमारे पास, कितने के, दो रुपए के। तो दो का हम इसमें गुणा कर देते हैं, तो दो शून्यम शून्य और दो पंचे दस, तो हमको कितना प्राप्त हो गया, सौ प्राप्त हो गया। अब देखिए सौ रुपए, सौ रुपए हमको कहाँ पे दिया है, तो हम क्या करेंगे, इस दो को इसके साथ ऐसे मिला देंगे। फिर इसके बाद एक और सवाल बचा है, वैसे आप चाहें तो इसे सीधे इसके साथ ऐसे मिला सकते हैं क्योंकि एक एक दोनों तरफ बचे हैं, लेकिन हमको हल करना भी सीखना है इसलिए हम हल करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, पाँच रुपए के दस नोट। अब पाँच रुपए के कितने नोट हैं, दस नोट हैं। तो हम क्या करेंगे, दस में पाँच का गुणा कर देते हैं, तो पाँच हम कितना हो जाएगा, पचास। पचास प्राप्त हो गया हमको। और पचास रुपए कहाँ है, ये पहले वाले ऑप्शन में है, तो हम इसको इसके साथ इस प्रकार से ऐसे जोड़ी बना देंगे। फिर इसके बाद आ जाते हैं आओ करें और सीखें वर्कशीट क्रमांक साठ। गतिविधि का नाम खेल मुद्रा से भागफल ज्ञात करना, उप अवधारणा भागफल ज्ञात करना।
प्रश्नों को समझकर हल करिए और उत्तर लिखिए। तो देखिए हमको यहाँ पर प्रश्न दिए हुए हैं, इन प्रश्नों को हमको समझ करके हल करना है और हल करने के बाद इनका उत्तर लिखना है। तो देखिए प्रश्न क्रमांक एक में हमको क्या दिया हुआ है, दो सौ रुपये में दस दस रुपए के कितने नोट होंगे, हमको ये बताना है। अब ये हमको कैसे प्राप्त होगा, हम 200 में 10 का भाग दे देंगे तो जितना हमको भागफल प्राप्त होगा उतने 10 रुपए के नोट होंगे। तो चलें यहाँ पर हम 200 में 10 का भाग दे देते हैं, तो इस प्रकार से 200 लिख लेंगे और यहाँ पर 10 का भाग दे देते हैं। तो देखिए 10 दूनी 20 ये प्राप्त हो गया हमको। अब हम 20 में से 20 को घटा देते हैं, शून्य में शून्य घटाएंगे तो कुछ प्राप्त नहीं होगा, दो में से दो घटाएंगे तो कुछ प्राप्त नहीं होगा। अब हम इस शून्य को लिख लेते हैं। अब देखिए 10 का पहाड़ा पढ़िए, शून्य आना चाहिए, तो चूंकि 10 के पहाड़ा में तो एक बार पढ़ेंगे तो भी 10 आ जाएगा, इसलिए हम 10 का पहाड़ा शून्य बार पढ़ेंगे तो 10 शून्यम शून्य। अब शून्य में से शून्य आप घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। तो इस प्रकार से हमको भागफल कितना प्राप्त हो गया, 20 प्राप्त हो गया। अब यहाँ पर हम उत्तर लिख लेंगे। दो सौ रुपये में दस दस रुपये के नोटों की संख्या हमको कितना प्राप्त हो गई है, 20। तो यहाँ पर हम 20 लिख लेंगे। फिर इसके बाद आ जाते हैं इसके दूसरे प्रश्न में। दो सौ रुपये में पाँच पाँच रुपये के कितने नोट होंगे, हम कैसे जानेंगे? तो पिछले सवाल की भांति ही हमको यहाँ पर भी 200 में 5 का भाग देना पड़ेगा, तो हमको पता चल जाएगा कि 200 रुपये में पाँच पाँच रुपये के कितने नोट होते हैं। तो चलें यहाँ पर हम 200 लिख लेते हैं और इसमें क्या करेंगे, हम 5 से भाग दे देते हैं। तो देखिए पाँच चौके बीस ये प्राप्त हो गया हमको। अब हम 20 में 20 को घटाएंगे तो शेषफल कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। अब हम इस शून्य को लिख लेंगे। फिर इसके बाद 5 का टेबल पढ़ेंगे, शून्य आना चाहिए तो हम इसको शून्य बार पढ़ लेंगे, पाँच शून्यम शून्य। फिर शून्य में से शून्य घटाएंगे तो शेषफल कुछ प्राप्त नहीं होगा। तो इस प्रकार से हमको भागफल कितना प्राप्त हो गया, 40 प्राप्त हो गया। मतलब दो सौ रुपये में पाँच पाँच रुपए के कितने नोट होंगे, 40 नोट होंगे। अब हम यहाँ पर उत्तर लिख लेंगे। दो सौ रुपये में पाँच पाँच रुपए के नोटों की संख्या बराबर हमको कितना प्राप्त हो गया, 40 प्राप्त हो गया। तो इस प्रकार से हम 40 लिख लेंगे। फिर इसके बाद आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक तीन, छः सौ रुपये में बीस बीस रुपए के कितने नोट होंगे ये हमको बताना है। तो इसमें भी पूर्व सवाल की भांति ही हमको क्या करना होगा, 600 में 20 का भाग देना होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 600 लिख लेंगे। अब देखिए हम इसमें क्या करते हैं, 20 का भाग दे देते हैं। तो भाग देंगे 20 का तो 600 में देना है हमको, है ना। तो ये हो जाएगा 20 तिहाई साठ। अब देखिए हम 60 में से 60 को घटाएंगे तो शेषफल हमको कुछ प्राप्त नहीं होगा। फिर इस शून्य को लिख लेंगे। अब हमको 20 का पहाड़ा पढ़ना है, शून्य आना चाहिए, तो इसलिए हम 20 शून्यम शून्य पढ़ लेंगे। अब शून्य में से आप शून्य घटाओगे तो कोई शेषफल प्राप्त नहीं होगा। तो इस प्रकार से हमको भागफल कितना प्राप्त हो गया, 30 प्राप्त हो गया। इसका मतलब क्या हुआ, 600 रुपये में 20-20 रुपए के कितने नोट होंगे, 30 नोट होंगे। अब यहाँ पर हम उत्तर लिख लेंगे, 600 रुपये में 20-20 रुपए के नोटों की संख्या बराबर, तो हमको भागफल 30 प्राप्त हुआ है, उस 30 को हम यहाँ पर लिख लेंगे। इसका मतलब 600 रुपये में 20-20 रुपए के कितने नोट होंगे, 30 नोट होंगे। फिर इसके बाद आ जाते हैं अगले सवाल में। देखिए यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के लिए आपको क्या काम करना होगा, यहाँ पर सब्सक्राइब का एक बटन दिखाई दे रहा होगा काले कलर में हमारी वीडियो के नीचे, यहाँ पर आपको टच करना है। फिर इसके बाद यहाँ पर आपको एक घंटी दिखाई देगी, यहाँ पर आपको टच करना है। फिर इसके बाद आपको नोटिफिकेशन में नीचे ऑल दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर आपको टच करना है। फिर इसके बाद आपको वीडियो को लाइक करने के लिए यहाँ पर टच करना है। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेने से आपको फ़ायदा ये होगा कि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करेंगे आपको सबसे पहले वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगी। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक चार, प्रकाश के पास चार सौ रुपये हैं, वह इन रुपयों से पेन खरीदता है। यदि एक पेन की कीमत बीस रुपये हो तो प्रकाश कितने पेन खरीद पाएगा, ये हमको बताना है। तो देखिए इसको भी हमको पिछले सवाल की भांति ही ज्ञात करना है। तो चार सौ रुपये में बीस रुपये के कितने पेन आएंगे हम ये कैसे जान पाएंगे, हम चार सौ में बीस का भाग दे देंगे तो जो भागफल प्राप्त होगा वो क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं चार सौ। अब इस चार सौ में हमको क्या काम करना है, बीस का भाग देना है। तो चलें भाग दे देते हैं, बीस दूनी कितना हो जाएगा चालीस। अब देखिए शून्य में से शून्य घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा, चार में चार घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा। अब हम इस शून्य को उतार लेते हैं। अब बीस का पहाड़ा पढ़ें, शून्य कितनी बार में आएगा, शून्य बार में ही आएगा, बीस शून्यम शून्य। फिर आप शून्य में से शून्य घटाएंगे तो शेषफल कुछ प्राप्त नहीं होगा।
इसका मतलब क्या हुआ, प्रकाश चार सौ रुपये में कितनी पेन खरीद पाएगा, बीस पेन खरीद पाएगा। अब यहाँ पर हम उत्तर लिख लेते हैं। प्रकाश द्वारा ली गई पेनों की संख्या बराबर हमको बीस भागफल प्राप्त हुआ तो यहाँ पर हम बीस लिख देंगे। फिर इसके बाद अगले प्रश्न में आ जाते हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच, यदि एक दर्जन केले का मूल्य चौबीस रुपये है तो दो सौ चालीस रुपये में कितने दर्जन केले आएंगे, ये हमको बताना है। तो देखिए इसको ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, 240 में 24 का भाग दे देते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, 240। अब देखिए आपको इसमें 24 से भाग देना है तो 24 एक कम 24 ये आ जाएगा। अब आपको 24 में 24 को घटा देना है तो शेषफल कुछ प्राप्त नहीं होगा यहाँ पर। फिर इस शून्य को लिख लेंगे। अब हमको 24 का पहाड़ा पढ़ना है और शून्य प्राप्त करना है तो 24 शून्यम शून्य। फिर आप शून्य में से शून्य घटाएंगे तो आपको कुछ शेषफल प्राप्त नहीं होगा। तो इस तरह से भागफल कितना प्राप्त हो गया, 10। मतलब क्या हुआ इसका कि कितने दर्जन केले आएंगे, 10 दर्जन। तो यहाँ पर हम उत्तर लिख लेंगे, दो सौ चालीस रुपये में प्राप्त केले बराबर कितना प्राप्त होंगे केले, 10 दर्जन। तो यहाँ पर हम 10 दर्जन लिख लेंगे। फिर इसके बाद आ जाते हैं अगले प्रश्न में। प्रश्न क्रमांक छः, आठ सौ पैसे से कितने रुपए बनेंगे ये हमको बताना है। तो देखिए 800 पैसे से कितने रुपए बनेंगे, तो हम जानते हैं कि एक रुपए में कितने पैसे होते हैं, 100 पैसे होते हैं। तो 800 पैसे में कितने रुपए बनेंगे, 800 पैसे में 8 रुपए बनेंगे, हम सीधे बता सकते हैं। पर इसका सही तरीका ये होगा कि हम इसमें क्या करें, 100 का भाग दे दें तो हमको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे 800 और हम 800 में 100 का भाग दे देते हैं। तो देखिए 100 में जब आप 8 का गुणा करोगे तो आपको कितना प्राप्त होगा, 800 प्राप्त होगा। फिर आप 800 में 800 घटाएंगे तो शेषफल कुछ प्राप्त नहीं होगा। और इस तरह से हमको भागफल कितना प्राप्त हो गया, 8 प्राप्त हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर हम उत्तर लिख लेंगे, 800 पैसों से रुपए बनेंगे बराबर 8 रुपए। तो इस प्रकार से ये क्या आ गया उत्तर। आशा करते हैं आज की वीडियो में बताए गए सभी सवालों के हल आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। इसी तरह हमारी वीडियो आपको समय पर प्राप्त होती रहे, इसके लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, नोटिफिकेशन में आल का बटन ज़रूर सेलेक्ट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। साथ ही अपने दोस्तों को शेयर भी करें व्हाट्सएप के माध्यम से, जिससे उनकी भी मदद हो सके। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलेंगे हम अगली वीडियो के साथ।